स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज हम जो मंडी निरीक्षक का एग्ज़ाम हुआ था अभी संडे को, ठीक है, तो उसके हिंदी के जो प्रश्न हैं उन पर उनका जो हम लोग विश्लेषण करेंगे। आपने मैथ्स का विश्लेषण देखा था, आज हम लोग हिंदी के जो प्रश्न थे उन पर चर्चा करेंगे। तो देखिए, उसका जो पहला प्रश्न था दोस्तों वो था, गणतंत्र का विलोम शब्द क्या होगा? प्रजातंत्र, लोकतंत्र या राजतंत्र? ठीक है, तो यदि पर्यायवाची पूछता तो हम लोग प्रजातंत्र लोकतंत्र को एक बार लगा सकते थे, लेकिन इसका विलोम शब्द पूछा है दोस्तों, तो आपको याद रखना होगा इसका विलोम शब्द होगा हमारा राजतंत्र। कौन सा हो जाएगा? राजतंत्र। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। नमिता की कतरनी सी जबान, नमिता की कतरनी सी जबान चल रही है, तभी अमिता ने इसके साथ कुछ कानाफंसी की। इसे सुनकर नमिता की बोलती बंद हो गई, आंखें पथरा गई और चेहरे की रंगत उड़ गई। इस उद्धरण में मुहावरों की संख्या कितनी है? ठीक है, तो इस उद्धरण में मुहावरों की संख्या दोस्तों पाँच है। ठीक है, इसको ध्यान में रखेंगे, इसमें उद्धरण में मुहावरों की संख्या कितनी है, तो ये पाँच है। ये कतरनी सी जुबान मुहावरा है, काना फंसी, नमिता की बोलती बंद हो जाना, आंखें पथरा जाना, चेहरे का रंगत उड़ जाना। तो इसमें दोस्तों पूछा गया है मुहावरों की संख्या, क्या पूछी गई है? मुहावरों की संख्या, तो ये हो जाएगी पाँच। पाँच इसका करेक्ट आंसर होगा। ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पाँच। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। नीति युक्त में कौन सा समास है? तो नीति युक्त में दोस्तों करण तत्पुरुष समास है। नीति युक्त का अगर समासिक विग्रह करें तो ये हो जाता है नीति से युक्त। क्या हो जाएगा? नीति से युक्त। तो नीति से युक्त, नीति से युक्त है मतलब नीति और युक्त दोनों का संबंध है दोस्तों। जो भी चीज़ है वो नीति से युक्त बताई जा रही है। करण तत्पुरुष समास होगा। कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, तो नीति के द्वारा युक्त जो चीज़ है, नीति से युक्त जो चीज़ है, जुड़ा हुआ चीज़ है, वो है नीति युक्त चीज़। तो इसलिए इसमें करण तत्पुरुष समास होगा। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार। देवेंद्र किस संधि का उदाहरण है? तो देवेंद्र दोस्तों गुण स्वर संधि बहुत इजी प्रश्न दिया था। देव प्लस इंद्र देवेंद्र होता है। आ के बाद ई आया हुआ है और अ के बाद ई आए तो दोनों मिलकर क्या बन जाते हैं? ए बन जाते हैं। तो ये देवेंद्र इसी का उदाहरण है, गुण स्वर संधि का उदाहरण है। स्वर संधि में ध्यान रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, सार्वनामिक विशेषण के कितने भेद होते हैं? तो ये क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, सार्वनामिक विशेषण के कितने भेद होते हैं? तो इसके चार भेद होते हैं, आप ध्यान रखेंगे कितने भेद होते हैं, चार भेद। चलिए कौन कौन से भेद होते हैं? तो निश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण, अनिश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण, प्रश्नवाचक सार्वनामिक विशेषण और संबंधवाचक सार्वनामिक विशेषण। ये चार भेद होते हैं किसके? सार्वनामिक विशेषण के। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर चर्चा करते हैं। द्विकर्मक क्रिया कितने कर्म वाली होती है? तो यहाँ पर स्पष्ट है दोस्तों, द्विकर्मक बोल रहा है तो दो कर्म वाली होगी क्रिया। क्लियर है? द्विकर्मक क्रिया दो कर्म है, एक कर्म को मुख्य कर्म कहते हैं, दूसरे को गौण कर्म कहा जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात। ये कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन था दोस्तों, वर्तनी क्या है? तो यहाँ मात्रा, ध्वनि, लिखने की रीति, उच्चारण का तरीका, वर्तनी और मात्रा को लगभग एक ही समझ लिया जाता है, जो कि गलत है दोस्तों। ठीक है, तो वर्तनी क्या है, इसका सही आंसर होगा लिखने की रीति। लिखने की रीति को कहा जाता है वर्तनी। मात्रा नहीं होती है दोस्तों, याद रखिएगा, मात्रा को जो लिखने की रीति होती है वही कहलाती है वर्तनी। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा, ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर देखें आठ, अधिकारी वर्ग यह शब्द है एक वचन, बहुवचन, द्विवचन या उपदेश कोई नहीं। बहुवचन इसका सही आंसर होगा। ये जो शब्द है वर्ग, वृंद, गण, ये सब लग जाते हैं दोस्तों किसी शब्द समूह के शब्द में, तो वे समूह के सूचक शब्द होते हैं। ठीक है, अधिकारी वर्ग, ठीक है, और पक्षी वृंद, इस प्रकार के जो शब्द हैं वो समूह के सूचक शब्द हैं, तो वे बहुवचन में होते हैं, इसे ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, मैं इसका वह अर्थ नहीं लगाता जो कि आप लगाते हैं, इस वाक्य में निम्न में से कौन सा दोष है? तो दोस्तों ये होगा मैं इसका, उसके बाद अर्थ, मैं इसका अर्थ वह नहीं लगाता जो कि आप लगाते हैं। इसका सही जो है पदक्रम दोष है दोस्तों, तो इसको भी आप ध्यान रखें, में पदक्रम संबंधी दोष है इस वाक्य में। चलिए आगे चलते हैं। आलपिन किस भाषा का शब्द है? तो ये सभी लगभग लगभग जानते थे। आलपिन दोस्तों पुर्तगाली भाषा का शब्द है। ठीक, तो दोस्तों ये था हमारा आज का सेशन, और हमारा दोस्तों जो है वो एसआई और ज्येष्ठ संपरीक्षक के लिए, ठीक है, सीनियर ऑडिटर के लिए दोस्तों हिंदी की कक्षाएं चल रही हैं और पूरा कोर्स भी चल रहा है। तो किसी भी जानकारी के संबंध में आप इस नंबर पर जो है संपर्क कर सकते हैं, या रुपेन शर्मा सर का जो ही नंबर है उन पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, तो ये कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो भी इंक्वायरी हो आप इसमें कर सकते हैं। ठीक है, आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, और वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर करें और इसको चैनल में अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram link दिया हुआ है, तो टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन करिएगा। जो भी नई कुछ भी आएगा तो उसके हम लोग जो है टेलीग्राम में ही डिस्कस करते हैं, ठीक। तो चलिए आज के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।